पाँच रीजंस 2022 में 5G smartphone ना खरीदने के। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, ये वीडियो उन लोगों के लिए बन रही है जो 20,000 के नीचे एक स्मार्टफोन खरीदते। अगर आप 20,000 के ऊपर एक स्मार्टफोन खरीदते हो तो ये वीडियो छोड़ के आप जा सकते हो, क्योंकि 20,000 के ऊपर तो सब कुछ मिलता है एक स्मार्टफोन में, प्रॉब्लम 20,000 के नीचे आ जाती है। तो देखो 20,000 के नीचे आपको काफी सारे 5G smartphone मार्केट में देखने को मिलते हैं, लेकिन क्या वो टोटली वैल्यू फॉर मनी रहते हैं और क्या उनको इस टाइम पे खरीदना सही है? तो देखो इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताऊँगा कि आपको ये स्मार्टफोन खरीदना चाहिए या फिर ये स्मार्टफोन नहीं खरीदना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको पाँच ऐसे रीजन बताऊँगा कि आपको 2022 में क्यों एक 5G smartphone नहीं खरीदना चाहिए अभी के टाइम पे। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं सबसे पहले रीजन के साथ। तो सबसे पहला रीजन है प्राइस। तो देखो 20,000 के नीचे जो भी हमें 5G smartphone देखने को मिलते वो मुझे ऐसा लगता है कि 2 से तीन हजार रुपए हमें थोड़े महंगे ही मिलते, जबकि एक्चुअल में थोड़े से सस्ते होने चाहिए। अब दो तीन हजार रुपए ये महंगे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि देखो एक तो 5G का ट्रेंड चल रहा है, मतलब इंडिया में 5G network आने वाला है, लोग 5G 5G कर रहे हैं, तो इस चीज का ब्रांड काफी ज्यादा फायदा उठा रही है, 5G को आगे हाईलाइट करके इन स्मार्टफोन को थोड़े ज्यादा प्राइस में बेच रही है। अब यहाँ पर ब्रांड के भी रीजन हो सकते हैं, जैसे कि बीच में चिप शॉर्टेज आ गया था, 5G के चिपसेट थोड़े से महंगे आते, तो ये कुछ भी रीजन हो सकते हैं, लेकिन अभी के टाइम में 5G smartphone actual price से थोड़े से महंगे आ रहे, ये पहला रीजन हो गया। अब चलो ठीक है, आपने थोड़ा एक्स्ट्रा पे कर दिया, लेकिन क्या उस एक्स्ट्रा पे करने की आपको वैल्यू मिल रही है? तो उसका पता चलेगा हमें दूसरे रीजन में। तो दूसरा रीजन है स्पेक कॉम्प्रोमाइज। अब जैसे कि मैंने बताया कि 5G smartphone थोड़े से महंगे आ रहे हैं, तो क्या उतना पे करने के बाद आपको वो वैल्यू मिल रही है? तो यहां पर आपको नहीं मिल रही, आपको स्पेक में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। तो यहां पर आपको एक एक्सपेरिमेंट करना है, आपको एक 4G smartphone लेना है, 5G smartphone लेना है, दोनों सेम प्राइस के होने चाहिए और उनको आपको कंपेयर करना है। आपको कैमरा में हो, डिस्प्ले में हो, आपको परफॉर्मेंस में हो, डिफरेंस मिलेगा, आपको 4G smartphone वहां पर बेटर देखने को मिलेगा। अब ऐसा क्यों? क्योंकि एक तरह से 5G को गिमिक बना दिया ब्रांड ने, 5G का ट्रेंड चल रहा है, लोग 5G 5G कर रहे हैं, तो सिर्फ 5G को ज्यादा हाईलाइट कर दिया। और सिर्फ यही नहीं, आजकल जो 5G smartphone आ रहे हैं उनके नाम में भी आपको 5G मेंशन मिलेगा, जैसे Realme 9 5G हो गया, Redmi Note 11 Pro 5G हो गया। तो 5G smartphone जितने भी आ रहे हैं उनके नाम पे, उनके जो बॉक्स होते हैं उनके ऊपर 5G को हाईलाइट किया जाता है। और यहाँ पर सबसे ज्यादा इस गिमिक में कौन फंसता है पता है? जिनको स्मार्टफोन के बारे में ज्यादा नॉलेज नहीं रहता। वो किसी स्टोर में जाते हैं एक स्मार्टफोन खरीदने के लिए और उस शॉप में उनके सामने 5G smartphone रखे जाते हैं, बोला जाता है कि भाई ये 5G smartphone है, अभी तक 5G नेटवर्क आया नहीं, लेकिन आपके पास 5G smartphone खरीदने का मौका है। तो ऐसे में वो लोग ये सोचते हैं कि इंडिया में अभी तक 5G नेटवर्क नहीं आया, लेकिन मेरे पास 5G स्मार्टफोन होगा तो ये काफी ज्यादा कूल लगेगा, मैं शो ऑफ कर सकूंगा, ऐसा सोच के वो लोग 5G स्मार्टफोन खरीद लेते हैं। तो यहाँ पर ब्रांड का फायदा हो जाता है, लेकिन हमारा थोड़ा सा नुकसान हो जाता है क्योंकि हम स्पेक में कॉम्प्रोमाइज कर जाते हैं। इसके बाद तीसरा रीजन है 5G बैंड्स। तो आपने थोड़ा ज्यादा पे कर दिया, आप स्पेक में कॉम्प्रोमाइज करने के लिए भी तैयार हो गए और आपने एक 5G स्मार्टफोन खरीद लिया। तो मुझे आप बताओ कि अभी के टाइम में मार्केट में ऐसे कितने स्मार्टफोन है 20,000 के नीचे जो कि एक्चुअल में एक 5G स्मार्टफोन है।
कुछ ही होंगे जो आप उंगलियों पे गिन सकते हो जिनमें आपको 12 13 5G के बैंड्स मिलते हैं, वरना बाकी तो सारे स्मार्टफोन ऐसे हैं जिनमें आपको तीन, पाँच, सात 5G के बैंड्स मिलते हैं, और वो भी ग्लोबल बैंड्स है। इंडिया के बैंड्स का अभी तो कुछ पता नहीं है, इनमें से कितने सपोर्ट करेंगे नहीं करेंगे ये भी पता नहीं। तो अगर आप तीन और पांच बैंड्स वाले स्मार्टफोन खरीद के फ्यूचर में 5G network use करने का सपना देख रहे हो तो आप बहुत बड़ी गलत फहमी में हो, क्योंकि वहां पर आपको बहुत ज्यादा नेटवर्क का इशू आने वाला है। उस टाइम में भी आप एक 5G smartphone खरीद के 4G ही यूज करने वाले। तो फिर ऐसा स्मार्टफोन खरीद के क्या फायदा जिसमें आपको ज्यादा 5G के बैंड्स ना मिलते हो, जो कि सिर्फ नाम का ही 5G smartphone हो। और इसके बाद बात करें चौथे रीजन की, अरे ये पांच हो गए, हाँ चौथे रीजन की बात करें तो वो है 5G networks in India. अभी तक इंडिया में 5G network नहीं आया, अभी तक तो ऑक्शन भी नहीं हुए, जो कि मई मंथ में होने वाले थे, कुछ टाइम पहले पता चला था, और वो भी अभी तक कंफर्म नहीं है। अब मान लो इस मंथ ऑक्शन हो भी गए, उसके बाद स्पेक्ट्रम खरीदे जाएंगे, उसके बाद टेलीकॉम ऑपरेटर स्पेक्ट्रम खरीद के इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करेंगे, और सबसे पहले 5G network आएगा मेट्रो सिटीज में, उसके बाद छोटी सिटीज में, और अगर आप रूरल एरिया में रहते हो मेरी तरह तो वहां तो बहुत ही लेट आएगा, यूं कह लो कि 2023 का फर्स्ट हाफ उसमें ही चला जाएगा। तो अभी तक पूरे इंडिया में 5G network आने में काफी ज्यादा टाइम है। तो ऐसे में अगर आप एक 5G smartphone अभी के टाइम पे खरीदते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी ये बहुत जल्दबाजी हो जाएगी एक 5G smartphone खरीदने के लिए। बात करते हैं लास्ट रीजन की, यानी पांचवें रीजन की, जो कि है 5G plans in India. मान लो आपको एक ऐसा 5G smartphone मिल गया जो कि पूरी तरह से परफेक्ट है, जिसमें ज्यादा 5G bands है, स्पेक में भी इतना कुछ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, और आप 5G network का वेट करने के लिए भी तैयार हो, लेकिन अभी तक हमें 5G के प्लान्स के बारे में कुछ नहीं पता। कुछ टाइम पहले एयरटेल का 5G demonstration हुआ था, उस टाइम पे हमें ये पता चला था कि 5G के जो प्लान्स होंगे वो ज्यादा महंगे नहीं होने वाले, मतलब 4G के प्लान्स है ना उससे डेढ़ सौ या फिर ढाई सौ रुपए महंगे होने वाले। तो मान लो अगर आप अभी दो सौ रुपए का रिचार्ज कर रहे हो तो आपको 5G के लिए या तो साढ़े तीन सौ या फिर साढ़े चार सौ रुपए पे करने पड़ेंगे। लेकिन मुझे आप बताओ क्या साढ़े तीन सौ रुपए और साढ़े चार सौ रुपए कम होते? देखो कुछ टाइम पहले टेलीकॉम ऑपरेटर्स ने बीस से तीस रुपए प्राइस बढ़ा दी थी 4G plans की, उस टाइम पे भी हमें शौक लगा था, बहुत बुरा लगा था कि भाई प्लान्स महंगे हो गए, और यहाँ पर तो हम डेढ़ सौ और ढाई सौ रुपए की बात करें तो मुझे ऐसा लगता है कि 5G आने के बाद भी मेजोरिटी लोग 4G ही यूज करने वाले, क्योंकि एक तो प्लान मुझे लगता है कि थोड़े महंगे होंगे, और ऐसा भी हो सकता है कि जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स है वो ज़्यादा लोग 5G की तरफ अट्रैक्ट हो, इसके लिए शुरुआत में इसको सस्ता रख सकते हैं और धीरे-धीरे उसकी प्राइस बढ़ा सकते हैं। तो अभी 5G plans के बारे में कुछ नहीं कह सकते कि कितने महंगे होंगे कितने सस्ते होंगे। 4G से तो सस्ते नहीं होने वाले, डेफिनेटली महंगे होने वाले, लेकिन कितने महंगे होंगे क्या होंगे ये तो अभी तक कुछ पता भी नहीं है। तो देखो मैं आपको यहाँ पर ये नहीं कह रहा हूँ कि आप एक 5G smartphone मत खरीदो, खरीद रहे हो तो सोच समझ के खरीदो। और यहाँ पर मैं एक सजेशन देना चाहूंगा कि अभी आपके पास जो स्मार्टफोन है अगर वो वर्किंग कंडीशन में है और आप अपना अगला स्मार्टफोन एक 5G smartphone खरीदना चाहते हो तो अभी के टाइम में उस स्मार्टफोन को यूज करो जो आपके हाथ में है, कुछ महीने चलाओ उसको, क्योंकि कुछ महीनों के बाद चीजें चेंज हो जाएंगी। जैसे कि कम प्राइस में और बेटर 5G smartphone आएंगे जिनमें बेटर बेटर स्पेक हमें देखने को मिलेंगे और बहुत ही कम प्राइस में अच्छे 5G स्मार्टफोन हमें देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम में। और बाकी अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा कि 2022 में 5G स्मार्टफोन खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए, उसके ऊपर मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया, तो यहाँ पे स्क्रीन पे वो आ रहा होगा वीडियो, उस पर क्लिक करो और वो वीडियो देखो, आपको समझ में आ जाएगा। तो यही था वीडियो, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।